पत्रकार नंगा नहीं हुआ, लोकतंत्र नंगा हुआ। पत्रकार बेचारे के ऐसे दोस्ती क्या होते हैं, ऐसे धक्के खाता रहता ही है, उसको तो काम ही ये है। लेकिन नंगा ही तो लोकतंत्र की हुई है। और उससे बड़ी खतरनाक बात यह है कि इस पर लोग मुखर नहीं है। अब स्वामी रामदेव को, बल्कि मैं तो उसे लाला रामदेव बोलता हूँ, बाबा रामदेव भी नहीं बोलता, बिजनेसमैन है। अगर आपने ध्यान दिया हो, बहुत पहले ये कोका कोला के खिलाफ बहुत बोलता था, फिर अचानक बंद हो गया। क्यों जी? उधर वो दरोगा पत्रकारों नंगा करता है, उधर रामदेव सीधे सीधे धमकी देते हैं। तो यही तो सिलसिला चल रहा है, पत्रकारों की जान तो आफत में आनी आनी है। इसका जवाब तो आप लोग ढूंढेंगे ना। जब आप लोग खुद कहीं विरोध नहीं करेंगे तो ऐसा तो होगा ही। आप सारे सरकारी कार्यक्रम का बायकाट क्यों नहीं करते हैं? कोई बाउंडर मचाइए तो सही जब आपके साथ ये हो रहा है। जनता कहाँ तक आपका साथ देगी? फिलहाल आप देश में लोकतंत्र समझ रहे हैं क्या है? अगर पत्रकारों की आठ दिन में तीन घटनाएं ये होती हैं जो अभी आपने बताई हैं, तो लोकतंत्र कहाँ है? ये एक आपका एक पिलर डैमेज पहले से ही है।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का बीजीटी न्यूज़ नेटवर्क पर और मैं हूं आपके साथ विपिन चौधरी। पूरे देश में पत्रकार उत्पीड़न की घटनाएं लगातार बढ़ती जा रही हैं और madhya pradesh से एक ऐसी तस्वीर सामने आई है जिसने पूरे देश को शर्मसार करने का काम किया है। एक भाजपा नेता के इशारे पर madhya pradesh police ने लोकतंत्र के चौथे स्तंभ को हवालात में नंगा कर दिया। इस पूरे मामले पर चर्चा करने के लिए इस समय हमारे साथ में वरिष्ठ समाजसेवी लोकेश सलारपुरा जी मौजूद हैं। लोकेश जी, बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका बीजीटी न्यूज़ नेटवर्क पर।
धन्यवाद विपिन जी, बहुत बहुत आपका।
madhya pradesh में जो घटना हुई है, लोकतंत्र के चौथे स्तंभ को एक भाजपा नेता के इशारे पर हवालात में नंगा कर दिया गया, किस प्रकार की आपकी प्रतिक्रिया है, क्या कहेंगे?
जो हुआ गलत हुआ, लेकिन इससे बड़ी खतरनाक बात यह है कि ये बार बार होगा, हर प्रदेश में होगा, इसे ये रुकेगा नहीं। इसके पीछे बहुत सारे कारण हैं। मुख्य कारण ये है कि सरकार को चला रहा है कैपिटलिज्म, पूंजीपति लोग। और जब पूंजीपति लोग सरकार को चलाते हैं तो सरकार के सामने जैसे कोई ऐसी स्थिति आती है कि उनके पूंजीपतियों के हितों को कोई दिक्कत आए, तो जाहिर सी बात है सरकार एक्शन में आती है। क्योंकि पत्रकार का वो वॉच डॉग है पत्रकार, तो वो तो सब चीज़ों को बताएगा जनता को, तो उसे रोकने के लिए सरकार के पास हथियार क्या है? यही इस तरह के काम करेगी सरकार। फिर बहुत गलत है, नहीं होना चाहिए था। ये लोकतंत्र नहीं है दरअसल, ये नंगा लोकतंत्र हुआ है, पत्रकार नंगा नहीं हुआ है, लोकतंत्र नंगा हुआ। पत्रकार बेचारे के ऐसे दोस्ती क्या होते हैं, ऐसे धक्के खाता रहता ही है, उसको तो काम ही ये है। लेकिन नंगा ही तो लोकतंत्र की हुई है। और उससे बड़ी खतरनाक बात यह है कि इस पर लोग मुखर नहीं है अभी तक। तो कोई अगर अमेरिका होता तो देख लो क्या हो गया होता। हमारा लोकतंत्र फिलहाल बहुत बुरी स्थिति में, इसमें कोई शक मुझे नहीं है। ये घटना सबूत है।
स्वामी रामदेव ने अभी एक पत्रकार के सवाल पूछने पर कहा कि मैं नहीं देता जवाब, क्या मेरी पूंछ फाड़ लोगे?
इसकी जिम्मेदार कहीं ना कहीं आपका मीडिया भी है। स्वामी रामदेव के अंदर ऐसी क्या खूबी थी कि उसे इतना बड़ा हीरो बनाया गया, बताइए आप मुझे। उसके अंदर कोई खूबी नहीं थी। अगर योगी आचार्य भी था तो उससे बड़े तो आचार्य करमवीर थे जिनके ये साथ साथ रहे हैं, वो तो कहीं लाइमलाइट में नहीं है। स्वामी रामदेव को, बल्कि मैं तो उसे लाला रामदेव बोलता हूँ, बाबा रामदेव भी नहीं बोलता, बिजनेसमैन है। अगर आपने ध्यान दिया हो, बहुत पहले ये कोका कोला के खिलाफ बहुत बोलता था, फिर अचानक बंद हो गया। क्यों? क्योंकि कोको के खिलाफ बोलने से तब इसकी गुड्डी चढ़ी हुई थी, आस्था चलने से चढ़ाया था, उनकी बिक्री घटी, उन्होंने इसे एक पैकेज दे दिया, कहना यार पंगा ले मत ले, अपना काम शुरू कर। उसके बाद ये बिजनेसमैन बन गया, आज ये खुद उद्योगपति है। तो इसे वो इतना जब सर पे चढ़ाया था, एक जो आदमी जिस लायक नहीं है तो आप उसे हवाओं में दोगे तो बाद में ऐसे रिजल्ट आएंगे। और बहुत गंदी और घटिया बात कही उसने। मैं तो उस पत्रकार को, करनाल को, उस छोटे पत्रकार को सलाम करता हूँ। वो सवाल किसी एनडीटीवी के चैनल ने, किसी जी न्यूज़ ने, किसी पत्रकार की हिम्मत पूछने की नहीं पड़ी, उसने पूछा तो सही, उस आप पत्रकार को सैल्यूट है। रामदेव तो जैसा था सबको पता है।
रामदेव ने पत्रकार को यह भी कहा कि बस अब आगे सवाल मत पूछना, नहीं तो तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा।
जी, उधर वो दरोगा पत्रकारों नंगा करता है, उधर रामदेव सीधे सीधे धमकी देते हैं। तो यही तो सिलसिला चल रहा है, पत्रकारों की जान आफत में आनी आनी है। अब उसके बाद कुछ सरकारें और भी करेंगी, कुछ ऐसा नहीं है ये रोकेंगे, ये सिलसिला बहुत दूर तक जाएगा। एक तरीके से जो तक पत्रकारिता को बिल्कुल ढक्कन बंद नहीं करेंगे जब तक ये सिलसिला चलता रहेगा। आप लोग पत्रकार बिरादरी के दिन बहुत खराब आने वाले हैं।
उत्तर प्रदेश के बलिया में पेपर लीक की एक घटना को छापने पर पत्रकारों को जेल के अंदर डाल दिया है, उसके ऊपर आपकी किस प्रकार की प्रतिक्रिया है?
अभी देखो, दो घटना आपने पहले पूछी, तीसरी घटना ये है। ये घटना तो वो है जो हाईलाइट हुई है आपके गंगों में, आपके नकुड़ों में, हर जगह काम रोज हो रहे हैं। वो छोटी चीज़ है, वो हाईलाइट नहीं हो पाते। और पत्रकार, पत्रकार बिरादरी आपकी इस पर क्या एक्शन लेगी, एडिटर गिल्ड्स ऑफ इंडिया क्या एक्शन लेगी, और जितनी आपकी संस्थाएं हैं, राष्ट्रीय संस्थाएं, वो क्या एक्शन लेगी, यूपी की संस्थाएं क्या एक्शन लेंगी, आपकी उपजा क्या एक्शन लेगी, आपके श्रमजीवी पत्रकार संघ क्या एक्शन ले रहा है, उसका जवाब कहीं है? जनता फिर भी मुखर है, लेकिन पत्रकार बिरादरी कहाँ है? इसका जवाब तो आप लोग ढूंढेंगे ना। जब आप लोग खुद कहीं विरोध नहीं करेंगे तो ऐसे तो होगा ही। आप सारे सरकारी कार्यक्रम का बायकाट क्यों नहीं करते हैं? कोई बाउंडर मचाइए तो सही जब आपके साथ ये हो रहा है। जनता कहाँ तक आपका साथ देगी? सवाल तो है, कोई जवाब है इस बात का? तो मैं मानता हूं इसके लिए जिम्मेदार पत्रकार बिरादरी भी उतनी ही है जितने के और लोग हैं। एक चीज और, आपने पूछा था ना कि पत्रकार नंगा कर दिया, वो जेल चला गया, ये चला गया, इसके पीछे एक मजा और भी है। आप पत्रकार हैं, क्या आप मान्यता प्राप्त पत्रकार हैं? क्यों? बहुत लोग अप्लाई करते हैं, लेकिन किसको मान्यता प्राप्त का तमगा मिलता है? जिसे सरकार चाहती है। तो यानी, और सरकार केवल उसकी वैल्यू मानती है जो मान्यता प्राप्त है। कोर्ट वगैरह में भी उसी की ज़्यादा वैल्यू होती है। जो मान्यता प्राप्त है ही नहीं उसको पत्रकार सरकार मानेगी क्यों? जब चाहेगी तब जेल में ठोक देगी।
जब चाहेगी उसका ये उत्पीड़न करेगी। तो आप लोग अपनी सारी जितनी यूनियनें हैं, खासतौर पर यूपी की बात कर रहा हूँ, जितनी पत्रकार यूनियन छोटी बड़ी जितनी भी हैं, सब इकट्ठे हुई एक प्लेटफार्म पर आइए और इसके लेकर के मुखर विरोध कीजिए, तब उम्मीद है, नहीं तो कोई उम्मीद नहीं है। दिन और खराब आएंगे पत्रकारों के अगर यही चलता रहा तो।
लोकेश जी, यदि लोकतंत्र का चौथा स्तंभ कमज़ोर होगा तो क्या आपको लगता है कि लोकतंत्र बच पाएगा?
फिलहाल आप देश में लोकतंत्र समझ रहे हैं क्या है? अगर पत्रकारों की आठ दिन में तीन घटनाएं ये होती हैं जो अभी आपने बताई हैं, तो लोकतंत्र कहाँ है? एक एक आपका एक पिलर डैमेज पहले से ही है। उसके बाद विधायिका, कार्यपालिका का सबको पता है किस लेवल पर खड़ी है, न्यायपालिका भी कब तक बचेगी? तो मुझे नहीं लगता डेमोक्रेसी के चारों पिलर प्रॉपर खड़े हैं। जब पिलर ही प्रॉपर नहीं है तो लेंटर कहाँ टिकेगा डेमोक्रेसी का? आपको लगता है कि डेमोक्रेसी बढ़िया स्थिति में है? और सबसे जिम्मेदारी भरा जो रोल है वो मीडिया का होता है, चूंकि मीडिया वो चीज़ है सब चीज़ को बताती है। न्यायपालिका में क्या वो सब मीडिया बताएगा, कार्यपालिका क्या करे उसे मीडिया जनता के सामने बताएगा, सरकार तो जनता चुनती है, तो जनता को एक्चुअल में चल क्या रहा है तो मीडिया बताएगी ना। और जब मीडिया की स्थिति है तो फिर जनता को कुछ पता ही नहीं लगेगा। फिर आपका वही सवाल आता है कि सरकार ये क्यों बन गई, क्योंकि जनता को पता नहीं था सच्चाई का, इसलिए बन गई। तो मीडिया की बड़ी जिम्मेदारी है और मीडिया वो जिम्मेदारी को निभाने में चाहे वो उनका सरकारों का दमन हो कुछ भी हो, लेकिन पूरी तरह सक्षम नहीं है, आपकी यूनियन ही सक्षम नहीं है, मैं तो ये मानता हूँ।
लोकेश जी, क्या आपको लगता है कि अब वो दौर आ चुका है कि जो जवाब देने वाला सामने है तो पत्रकार को उससे पूछकर सवाल करने चाहिए कि आप क्या जवाब दोगे?
हाँ, दौर तो यही आ गया। पहले क्या होता था कि अखबार छपने के बाद बिकता था, अब बिकने के बाद छपता है। अभी कि मुझे किसी ने बताया था, लेकिन दौर तो वही है जो कि ऐसा होना नहीं चाहिए। वैसे जो सवाल छोटे मोटे, जैसा आप सवाल मुझसे पूछ रहे हैं, ये सवाल इस तरह के सवाल बड़े पत्रकार क्यों बड़े लीडर से नहीं पूछ पाते? आखिर क्या वजह है, कौन सी मजबूरी है? अगर थोड़ी बहुत पत्रकारिता बची हुई है तो कुछ बहुत एक दो बड़े संस्थान है उनकी बची हुई है, या फिर आप जैसे जो पत्रकार उनकी वजह से बची हुई है।
चलिए, तो ये थे हमारे साथ में समाज सेवी लोकेश सलारपुरा जी, जिन्होंने madhya pradesh में पत्रकारों के साथ हुई घटना पर रोष व्यक्त किया है और अपनी राय रखने का काम किया है। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए और इसके साथ साथ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।